सुशील दुबे जी,
जी।
जो भीड़ उमड़ी है कैराना में, बागपत में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, बिल्कुल ईमानदारी से बताइए, आपने कल्पना करी थी कि इस हद तक जन सैलाब आ जाएगा उत्तर प्रदेश में, जहाँ Congress का कोई वजूद नहीं है, एक सीट भी नहीं थी विधानसभा में, लेकिन राहुल गांधी के लिए हजारों लाखों लोग सड़क पे आ जाएँगे, क्या ये कभी आपने सपने में सोचा था?
भाई साहब, एक बस आपने भेजी थी मीडिया मास्टर, एक बस वानखेड़े जी ने भेजी थी, एक बस शीतल जी ने भेजी थी, एक सोलह सीटर हमने, कहाँ भीड़ थी? ये कोई भीड़ से भीड़ कहते हैं? भीड़ तो वो थी जो भी गुजरात में पचास किलोमीटर जो रोड शो हुआ था, भीड़ उसमें उमड़ी थी। ये तो ये तो जैसे पुल पे झांकने लगो आप कहीं पर नीचे तो सौ पचास लोग तो ऐसे ही खड़े हो जाते हैं, क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ हुआ कुछ नहीं, बस झांकने लगी आप खाली। तो ये भीड़ कोई माने रखती है। दो चार दस बीस बसें इकट्ठी कर ली, राजस्थान से आ गई, छत्तीसगढ़ से आ गई, तो भीड़ आ गई। अब ये अलग बात है कि कैराना के लोगों ने स्वयं दुकानें बंद कर दी, स्वयं घर दरवाजे बंद कर दिए, स्वयं सड़क पे स्वतः स्फूर्ति सड़क पे आ गए, स्वतः राहुल गांधी के नारे लगने लगे, स्वतः जयंत के लोग झंडे लेके सड़क पे आ गए, स्वतः केशव मौर्य महान दल के लोग सड़क पे आ गए, स्वतः वो एक बड़े मौलाना उनके साथी लोग सड़क पे आ गए और सब राहुल के साथ चलने लगे। अब साथ चल रहे तो कोई ऐसी नॉर्मल बातें तो हिंदुस्तान में हुआ करती हैं। इतनी ठंड में राहुल जी की गर्मी को साथ लोग कनेक्ट कर रहे थे राहुल जी से अपने आप को कि शायद उनकी जो गर्मी जो ब्रजेश पाठक जी शोध करने जा रहे हैं, करवाने जा रहे हैं, हो सकता है कैराना के लोगों को ठंड ज्यादा लगती है, पश्चिम में ठंड ज्यादा पड़ती है, तो राहुल गांधी से कनेक्ट हो रहे थे कि शायद ये गर्मी हम तक नहीं, जैसे वो प्लग लगा दो तो वो गर्मी शुरू हो जाती है। तो इस सारे लोग राहुल गांधी की टी शर्ट में प्लग लगा रहे थे कैराना के लोग, जहां से आग बरसी थी अभी कुछ दिन पहले, जहां पर शिमला बनाने की बात हुई थी, जहां पर पूरा एक तो मंदिर ने किया था जो किया था, विवादित मस्जिद ने जो किया था किया था, पश्चिम को कैराना ने जला दिया था, वहां ये मोहब्बत के फूल लेके पहुंचे हैं, तो वहां के लोग कनेक्ट हो रहे थे इनसे और कनेक्टिविटी की सारी हदें तोड़ दी। कैराना ने तो वो कर दिया, वो दिखा दिया। और मैंने आपसे कल कहा था कि संत शिरोमणि राहुल गांधी, संत शिरोमणि 2023 राहुल गांधी, यही कैराना तय करेगा, ये खतौली ने तय किया है तो कैराना तय करेगा। और मैं आपको बता दूं संजय भैया, वानखेड़े जी बैठे हैं, शीतल भाई बैठे हैं, 7 सितंबर चले साहब वहां से कन्याकुमारी से, हफ्ते 3-4 दिन बचा हुआ वो जूते पे निगाह लोगों की टिक गई। उसके बाद 2-4 दिन और आगे चले थे तो कोई बिशप के साथ वो कंधे पे हाथ रख दिए तो वो लोगों की निगाह टिक गई। लेकिन फिर भाई लोगों ने ऐसा तूफान मचा दिया कि हमें लगा राजीव जी वहीं ब्रेक कर देंगे यात्रा को। लेकिन होता क्या है, एक आत्मबल और आत्मविश्वास होता है। आज मैं एक चित्र देख रहा था, सम्मेद शिखर को जैन इस हिंदुस्तान का मुसलमान अल्पसंख्यक नहीं है, मुसलमान बहुमत में है, हिंदू के बाद उसका नंबर आता है। जैन अल्पमत में है, सच में अल्पमत में। जैन, सिख, बौद्ध, पारसी ये अल्पमत में है। सम्मेद शिखर को देखिए, जैनियों के आत्मविश्वास ने, जैनियों के आत्मबल ने और जैनियों की समर्पित भावना ने सम्मेद शिखर को बचा लिया। ऐसे ही वो जैन मुनि इस ठंड में, इस कड़ाके की ठंड में टोटल प्राकृतिक अवस्था में वो रात्रि विश्राम कर रहे थे। तो हम तो sanjay sharma के चैनल के माध्यम से कहेंगे कि राहुल जी अब बहुत हो गया, आप प्राकृतिक अवस्था में तो ना हो, आप धार्मिक संत नहीं हो, लेकिन टी शर्ट भी खत्म करो। तो छोटा मोटा जो लफड़ा है वो शोध करना का ये करना वो करना।
आप ना, आप जैसे आप जैसे आप जैसे लोग मिल जाए ना तो कबाड़ा वैसी हो जाए। मतलब अब बेचारे को ठंड लग भी रही होगी ना राहुल गांधी की, तो आपने इतना ज्यादा मतलब सब लोगों ने इसकी T shirt T shirt T shirt, शर्म के मारे राहुल गांधी अब मन भी कर रहा होगा ना, ठंड लग रही होगी तो स्वेटर जैकेट पहन नहीं सकते। शीतल जी, ये जो ये जो ये
संजय भाई, दधीच या चटवा दी थी गाय से दे, समाज से, देश के भले के लिए, राक्षसों के अंत के लिए, तो इनको तो टी शर्ट ही तो
तो मतलब हाँ, तो मतलब आप जो हैं अब वो राहुल गांधी की तुलना आप दधीच से करेंगे, आप मोदी जी के भक्तों से भी आगे निकल गए। वो उनको महामानव कहते हैं, भगवान विष्णु का अवतार कहते हैं, और आप राहुल गांधी की तुलना दधीच से कहने लगे। मतलब एक गोदी मीडिया इधर भी तैयार हो रही है Congress के पक्ष की, ये कह सकता हूं मैं। मतलब आप भी सुशील जी इतना ज्यादा संत बना रहे, क्या मामला क्या है?
भाई साहब जो जो सामने दिख रहा है, सामने हीर रांझा, आज से सौ साल पहले एक पिक्चर बनी थी हीर रांझा, आज तक कोई प्यार की हजारों सैकड़ों लाखों पिक्चर बन चुकी है। हीर रांझा का नाम तो आज भी जिंदा है, हीर रांझा का नाम आज भी बच्चा बच्चा जानता है। तो ये तो भैया तो भाई तो हीर रांझा बन के घूम चल रहे हैं ना, मोहब्बत के फूल, मोहब्बत डायलॉग। एक बात सबसे बड़ी हमें अच्छी लग रही है आपकी संत शिरोमणि की, राहुल गांधी की। डे वन से राहुल गांधी ने बेरोजगारी, डिमोनेटाइजेशन, नोटबंदी, गैस और पेट्रोल, ये जो शुरू किया हो, जो सच है, किसान मजदूर वो आज तक डे वन तक आज तक चल रहा है। तीन हजार बत्तीस सौ चौंतीस सौ किलोमीटर की यात्रा हजार की हो चुकी है, मुद्दे नहीं छोड़ रहे हैं। और यही मुद्दे 2023-24 में आने वाले वक्त में आग उगलेंगे, जो अभी अंदर आग भरी जा रही है, ये मैं समझ सकता हूं। बाकी वानखेड़े जाने, शीतल जाने।
बिल्कुल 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 ठीक है। सुशील जी, ये बात तो ठीक है कि राहुल गांधी ने माहौल बना दिया, किसान फसल खेत तैयार करता है, लेकिन फसल काटने वाला भी होना चाहिए। उत्तर प्रदेश में जो सीन चल रहा है, आपने हमने देखा कि विधानसभा चुनाव जब थे किस तरह पैसों को लेकर भ्रष्टाचार हुआ। अब तो Congress के लोग खुल के बोल रहे हैं, दो नाम ले रहे हैं कि Priyanka Gandhi के सबसे खास से पैसे लकार संदीप सिंह और धीरज गुर्जर, इन दोनों के नाम के दस्तावेज निकल के आ रहे हैं कि किस तरह उन्होंने Congress के पैसे की बंदरबाट कर दी। जगह जगह से लोग मेरे ऑफिस में आके इंटरव्यू दिए कि प्रत्याशी को लड़ने के जो पैसे दिए फिर धीरज गुर्जर के इशारे में पैसे वापस लिए गए। तमाम तरह पिछले दिनों नसीमुद्दीन सिद्दीकी और धीरज गुर्जर की मारपीट की खबरें सामने आई। अगर राहुल गांधी की ये मेहनत है और Congress के इन दो महानुभावों के भरोसे उत्तर प्रदेश Congress छोड़ दी जाएगी तो लोकसभा चुनाव में Congress कैसे फाइट में आ पाएगी? राहुल गांधी बेचारे क्या क्या करेंगे? Mike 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 हो गया हो गया हो गया।
उस उस उसके बाद उसके बाद उसके बाद फिर आपकी बात करता हूँ संजय भाई। इंदिरा जी बांग्लादेश के बाद अटल जी ने उनको कहा था दुर्गा, लोह महिला बन गई थी, वो दुर्गा हो गई थी। परमाणु विस्फोट के बाद अटल जी देश के बहुत बड़े व्यक्तित्व बन गए थे, नेता के बाद वो फिर पर्सनालिटी बन गए थे। अब आलू से सोना निकले ना निकले, लेकिन गन्ने सोना ज़रूर निकले। कैराना ने बता दिया कि आने वाले वक्त में गन्ने सोना निकलेगा, ये राहुल गांधी पर्सनालिटी अब बन चुकी है। अब मैं आ रहा हूँ आपकी बात पर, एक आपको नई खबर दे रहा हूँ, इसमें महत्वपूर्ण खबर दे रहा हूँ। ये राहुल गांधी की यात्रा का असर है, प्रभाव है या जो भी है, आपके देश के डिजाइनर प्रधानमंत्री जी आप दूसरी सीट की तैयारी कर रहे हैं बनारस के अलावा। तमिलनाडु में रामनाथपुरम से उनकी पूरी तैयारी है, वो दो चुनाव लड़ेंगे अब की। ये आप लिख लीजिए, इसको नोट कर लीजिए, रामनाथपुरम तमिलनाडु की वो जिसमें मंदिर आता, बड़ा मशहूर मंदिर है, वहाँ से लड़ने जा रहे हैं। अब आइए उत्तर प्रदेश पे। मैंने इसी आपके चैनल पे कितनी बार कहा, फिर कह रहा हूँ, आप रेफरी हैं, मैं आपका खिलाड़ी हूँ, आप हमसे वो करते उचकाते, मैं उचक जाता हूँ बिल्कुल। और उचक इसलिए रहा हूँ कि Congress का भविष्य शायद बन जाए इसी बात पे, और आप भी इसीलिए लगे हुए हैं। और आपको कौन सा Congress वहाँ से पेमेंट कर रही है कि इनके लिए करो तो वो है क्या? सीधी बात है, देखो, सीधी बात है, देखो संजय भाई, पाँच अध्यक्ष हैं, क्यों हैं? चेयर एक होती है, प्रणेता एक होता है, कंट्रोलिंग सिस्टम एक होता है, ऑन आपका स्विच एक होता है। पाँच किसने बना दिए? चलते चुनाव के बीच में पाँच कैसे बन गए? इनकी वैधानिकता क्या है? इनकी पॉलिटिकल कानूनी वैधानिकता क्या है पाँच लोगों की? फिर ये जाति, जब
जो Congress में बने, जो Congress में पाँच क्षेत्रीय अध्यक्ष बने, आप उनकी बात कर रहे हैं ना, उत्तर प्रदेश।
मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ, मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ पहले कि एक वो मैन है, चार पंचायत क्षेत्रीय है, फला है, डिवाके हैं।
हम्म।
अरे क्यों है भाई?
और अधिकतर बाहर से आए हुए, बसपा से आए हुए लोग हैं।
हाँ बस चार बस, बस सभी बसपा के हैं, वो दीक्षित को छोड़ दे तो बेसिकली सभी बसपा के हैं। अनिल यादव बसपा के, जनता दल के हैं, नसीमुद्दीन बसपा के हैं, वो खाबरी तो बसपा के वो है ही है, और एक और नकुल दुबे बसपा के हैं। दीक्षित अलीगढ़ वाला वो तो वो है खाली।
ये, ये सुशील सुशील जी, क्या ये जो फीडबैक है मेरे पास, संदीप सिंह और धीरज गुर्जर की भूमिका क्या है? धीरज गुर्जर क्या है संदीप?
मैं आप मैं आपको बता रहा हूँ उसी पे धीरे, हाँ तो धीरे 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 उसी पे आ रहा हूँ।
समय कम है, समय कम है, जरा संक्षिप्त में जल्दी से।
देखिए, अगर आपको याद हो तो एक बार लल्लू और संदीप में झगड़ा हुआ था, प्रियंका के सामने हुआ था, धरपकड़ हुई थी, बाकायदा हुई धरपकड़, और किस बात को लेके हुई थी? ये पीसीसी में जो करोड़ों खर्च हुआ उसकी, उसके हिसाब किताब को लेके हुई थी।
अब Priyanka Gandhi क्यों नहीं समझ पा रही हैं कि यहाँ दूसरी नकली Congress खड़ी हो रही है? प्रियंका जी नहीं समझ रही हैं, हम लोग चिल्ला रहे हैं, चीख रहे हैं और Congress के लोग चीख चिल्ला रहे हैं, लेकिन वो बेचारे लपोकी हैं, हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं। हम आप पत्रकार हो गए तो हिम्मत कर रहे हैं। देखिए धीरज क्या ज़रूरत है, ज़रूरी है कि एक ही सचिव एक ही जगह का रहे, क्यों रहे भाई, जबकि उसके समय पर ज़ीरो Congress हो गई। क्या देश में 28 स्टेट है, प्रियंका जी कहीं की जनरल सेक्रेटरी हो सकती है, प्रभारी हो सकती है, वो तो मालकिन है। हम आपको निवेदन कर रहे हैं चैनल के माध्यम से, अजय शुक्ला जी बैठे हुए हैं, एक अध्यक्ष होगा Congress का अगर यहाँ पर नहीं हुआ 24 से पहले, एक अध्यक्ष किसी जात उसका हो, अध्यक्ष एक नहीं हुआ तो रायता ये धीरज गुज्जर और संदीप जो रायता फैलाएँगे, इसको Priyanka Gandhi और राहुल गांधी जी भी नहीं बटोर पाएँगे। सारी मेहनत उन
मुझे सुशील जी, मेरे पास कल से अब तक कम से कम दो दर्जन सीनियर Congress नेताओं के फ़ोन आए, दुखी थे वो, कह रहे थे वो कह रहे थे कि राहुल गांधी इतनी मेहनत कर रहे हैं, हमारे यहाँ तो लोकल बॉडी के चुनाव डिक्लेयर हुए तो टिकटों के लिए पैसे कुछ नेता लोग करने लगे, इशारा उधर ही धीरज गुर्जर की तरफ था।
500 आएँगे, 500 आएँगे।
और उन्होंने मुझे बताया कि इस तरह की तमाम बातें हैं कि टिकट विधानसभा चुनाव में टिकट बेचे गए और नाम फिर संदीप सिंह और धीरज गुर्जर का सबके सब ले रहे हैं। तो ये बातें खड़गे तक क्यों नहीं पहुँच रही, राहुल गांधी तक क्यों नहीं पहुँच रही, प्रियंका तक क्यों नहीं पहुँच रही? क्या रखा है धीरज गुर्जर और संदीप सिंह में, ऐसा क्या खास है?
भय जो जो कांग्रेसी समय जो नंबर दो कांग्रेसी हैं, ये लपोकी टाइप के, इनके भय देखिए सीनियरों को किनारे कर दिया, सीनियर अपनी इज़्ज़त बचा के बैठे हुए हैं। अगर यही खड़गे जी खुलेआम बोल दे कि उत्तर प्रदेश कांग्रेसी आओ, मुझे तुमको दो दिन देने हैं, खड़गे जी एक काम कर दें खाली, मैं राहुल जी को तो बिल्कुल वो तो जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं, मैं आह्वान करता हूं अजय शुक्ला जी, खड़गे और sanjay sharma जी आपके माध्यम से कि खड़गे जी दो दिन तीन दिन पर अस्सी सीटें हैं, कह दे उत्तर प्रदेश के खुले कांग्रेसी आओ आओ और मुझसे खुल के बात करो। देखिए भाई साहब, अगर नरक न कट जाए चौबीस अकबर रोड पे, अगर गदर न कट जाए, लेकिन है क्या खड़गे?
आप ऐसा आप ऐसा करके संदीप सिंह और धीरज गुर्जर की दुकान बंद कराना चाहते
अरे हमारे लिए संदीप और धीरज कोई माने नहीं रखता संजय भाई, मैंने बहुत Congress ऊंचाई देखी है। मेरे ताऊ जी ने Congress दफ्तर में दम तोड़ा है, मैंने अपने दम पे Congress दफ्तर का म्यूटेशन कराया है। जब मैं सभासद था नब्बे में और अखिलेश दास जी मेयर थे, तो मैंने पीसीसी बिल्डिंग का, जिसकी मोहना मोहसना जी वो थी जिसके नाम पे बिल्डिंग खरीदी गई थी, मैंने उस बिल्डिंग का असेसमेंट करवाया है, असेसमेंट नहीं था। मैंने अखिलेश जब जिस समय एन डी तिवारी और जितेंद्र प्रसाद जी में Congress बटी थी, तो मैंने उस बिल्डिंग की रक्षा कराई बीस बीस बंदूकें लेके, मैं वहां बैठता था लेके अपनी टीम के साथ। मेरे सगे ताऊ जी जो सचिव रहे चालीस साल Congress के स्थायी सचिव, उनने दम तोड़ा उस पहले कमरे में बाएँ हाथ में। अब ये अलग बात है, तो मैं मैं खाली इसलिए Congress के लिए ज़िंदा हूँ, की विचारधारा, इस देश की विचारधारा कांग्रेसी ही और कुछ नहीं, चाहे राहुल कितना थक जाए, चाहे Congress ज़ीरो हो जाए।
मैं बिल्कुल सही बात है। सुशील जी मैं आऊँगा, सुशील जी मैं आऊँगा दोबारा।
मैंने दो दो बैलों की जोड़ी देखी है। नहीं, मैं आपको बताऊँ, मुझे धीरज और ये संदीप से कुछ लेना देना नहीं है। मैं चाहता हूँ खड़गे जी ऐसा बड़ा, बहुत सीनियर लीडर उत्तर प्रदेश को दो दिन दे दे, तीन दिन दे दे।